हेलो गाइस, स्वागत है आपका और एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। दोस्तों आज हम सीखेंगे कि Instagram से हम रील Post या Story कैसे download कर सकते हैं, वो भी बिना किसी ऐप से। तो दोस्तों ये वीडियो पूरा देखना और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन जरूर ऑन कर देना। तो मैं आपको दो तरीके बताऊंगा जिससे कि आप Instagram से Story या Post download कर सकते हो। सबसे पहले मैं आपको फर्स्ट वाले trick बताता हूँ। आपको सबसे पहले मैं आपका Instagram ओपन करना है और आपको जो भी Story Post या फिर Reels download करना है उसके आपको लिंक कॉपी करना पड़ेगा। उसकी लिंक कॉपी कैसे करते हैं मैं आपको बताता हूँ। आपको Instagram ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको जो भी रील download करना है वो रील का आपको ऊपर साइड में आप थ्री डॉट देख सकते हो, इस थ्री डॉट पे क्लिक करना है।
इसके बाद आप
आपके सामने यहाँ लिंक का ऑप्शन दे रखा है, आपको ये लिंक पे टैप करना है और इसकी लिंक कॉपी करना है। इसके बाद आपको मोबाइल का क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको यहाँ सर्च करना है। दोस्तों अगर आपको Story download करना है तो Instagram story download लिखना है। अगर आपको Post download करना है तो Instagram Post download ऐसा लिखना है। अगर आपको रील download करना है तो Instagram Reels download करके आपको सर्च करना है। जैसे आप सर्च के बटन पे क्लिक करोगे आपके सामने नया पेज खुल जाएगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले में जो लिंक दिख रही है उसके ऊपर आपको टैप करना है। इसको टैप करने के बाद आपके सामने और एक नया पेज खुल जाएगा। तो यहाँ पे सर्च बार में आपने जो लिंक कॉपी करी है उसको पेस्ट कर देना है। आपको यहाँ प्रेस होल्ड करना है, उसके बाद वो लिंक आ जाएगी। उसके बाद आपको सर्च करना। सर्च करने के बाद यहाँ देख सकते हो कि यहाँ लोडिंग हो रहा है।
लोडिंग
होने के बाद आपने जिस भी Post या रील की जो लिंक कॉपी करी होगी वो रील यहाँ पे आ जाएगी। आपको simply download M P four पे क्लिक करना है। Download एम पी फोर पे क्लिक करोगे तो आपकी Reels download हो जाएगी। दोस्तों ये हमारी पहली trick है। दोस्तों ये पहली trick कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो दोस्तों हम चलते हैं दूसरी trick की ओर। दोस्तों इस trick में आपको Instagram मोड download करना होगा, जिसमें आपको download का ऑप्शन Instagram में ही मिल जाएगा। जैसा आप यहाँ मेरे Instagram में देख सकते हैं, यहाँ पे download का ऑप्शन दे रखा है। आप सिंपली एक क्लिक में इस Post को download कर सकते हो। इसी प्रकार आप रील में भी आप देख सकते हो, रील में यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करोगे download का ऑप्शन दे देगा। यहाँ पे आप क्लिक करके आप रील भी download कर सकते हो। और इसी प्रकार मैं आपको Story का बताता हूँ। दोस्तों Story में भी जैसे आप किसी Story को प्ले करते हो, Story में भी आपको वैसे ही थ्री डॉट पे क्लिक करना है, ऊपर दे रखे हो, यहाँ पर आपको download का ऑप्शन मिल जाएगा। अब यहाँ download पे टैप करके आप ये Story भी download कर सकते हो। तो दोस्तों Instagram मोड्स के और बहुत सारे फीचर्स है वो मैं आपको बताता हूँ। आप यहाँ पे प्रोफाइल पे क्लिक करना, उसके बाद ऊपर राइट साइड में थ्री डॉट दिख रहा है, इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा। सबसे पहले मैं Instagram का जो सेटिंग है, इसके जो मोड वर्जन का, यहाँ आप देख सकते हो download, Download, privacy lock, जन, जनरल Story, ये सारी बहुत सारे आपको सेटिंग्स मिल जाएगी कस्टमाइज़ करने के लिए। आप यहाँ पे आप बहुत सारे कस्टमाइज़ भी कर सकते हो। अब मैं आपको बताता हूँ कि Instagram मोड को download कैसे करते हैं। आपको सबसे पहले मैं क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। यहाँ पर आपको सर्च करना है Instagram download. ये सर्च करने के बाद आपके सामने सबसे पहले में जो लिंक आएगी उसके ऊपर टैप करना है। उसके बाद आपको यहाँ download का ऑप्शन मिलेगा, आपको download पे क्लिक करना है। Download पे जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने और एक नया पेज खुल जाएगा। अभी यहाँ पे Instagram का लेटेस्ट वर्जन पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे आप और एक नए पेज में चले जाओगे। यहाँ पे ये लोडिंग होने के बाद आपको download का ऑप्शन मिल जाएगा। दोस्तों ये कितनी एमबी का ये बता देगा। यहाँ पर आपको बता देगा कि ये पचास एम बी का ऐप है। आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करोगे तो यह ऑटोमेटिक download स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको download एनीवे पे क्लिक करोगे तो आपका download स्टार्ट हो जाएगा। Download होने के बाद अब इसको इंस्टॉल कर लेना। इंस्टॉल करने के बाद जैसे आप Instagram में लॉगिन करते हो वैसे ही आप फेसबुक या मोबाइल नंबर डाल के इसको रजिस्टर कर सकते हो। दोस्तों यह Instagram मोड एपीके किसी भी प्रकार का इलीगल नहीं है, आप इसको यूज़ कर सकते हो और आपका अकाउंट बैन नहीं होगा। Instagram मोड से नहीं download करना चाहते हो तो आप फर्स्ट वाले trick कॉपी लिंक करके क्रोम ब्राउज़र से download कर सकते हो। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन जरूर ऑन कर देना ताकि आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।